व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल है? मेरा नाम है रज़ा खान, आप देख रहे हैं बॉक्स। तो दोस्तों ये जो वीडियो है टाटा नगर स्टेशन का है। तो आप लोग बोलेंगे कि भैया ट्रेन आ गया लेकिन डब्बा कहाँ गया? तो डब्बा गया तेल लेने। हम जा रहे हैं तेल लेने नहीं, हम जा रहे हैं मुंबई, और मुंबई का पूरा का पूरा आपको झलकी दिखलाएंगे एक शॉर्ट वीडियो में, क्योंकि ऑलरेडी हमने मुंबई का बहुत सारे वीडियो डाल चुके हैं हमारे इसी चैनल पे, तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। और शॉर्ट क्लिप में ये ये दिखाने वाले कि कौन कौन सा वीडियो भी डाले हैं, और इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट कि मुंबई में जाकर आप कहाँ पर रुके और कहाँ पर अच्छा रूम वगैरह मिलेगा, और एक जो हमने होटल में रुका था उसका भी आपको छोटा सा रिव्यू देंगे और बताएंगे कि कैसा है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्रेन में दादर स्टेशन पहुँच चुके हैं, और ये दादर की वाइब से जो बहुत ही ज़बरदस्त कमाल का है, देख सकते हैं लोगों की भीड़ हुजूम और सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जो दादर का स्टेशन है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं ये जो दादर का स्टेशन है यहाँ से हम निकल चुके हैं और बहुत ही जल्दी हम अपने डेस्टिनेशन के एरिया पहुँचने वाले हैं मुंबई। और यहाँ पर मुंबई आने से पहले ये सब बिल्डिंगें वगैरह नज़र आना आपको शुरू हो जाएगी, जो बहुत ही खुशगवार माहौल पे आएगा। और बिल्डिंगें जो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो जैसे ही आएंगे तो फर्स्ट लुक में आपको इस तरह की बिल्डिंगें वगैरह नज़र आने लगेगी। लेकिन हम आपको आगे दिखाने वाले हैं लोकल ट्रेन, जो यहाँ की ख़ास जो स्पेशलिस्टी बनाती है वो चीज़ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि लोकल ट्रेन जो है वो वहाँ सामने से पार हो गई है और कुछ इस तरह का माहौल है। तो आगे देखते रहिए, छोटी छोटी क्लिप में आपको लगभग पूरा का पूरा मुंबई आपको बता देंगे। तो देखिए ये कुर्ला जा रही है जो काफ़ी ज़बरदस्त है, और इसका हमने शॉर्ट वीडियो भी बनाया है जो बहुत ही ज़बरदस्त। तो Mohammad ali road के पूरा का पूरा वीडियो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर haji ali दरगाह है, इसका भी पूरा वीडियो मिल जाएगा। Mohammad ali road का फिर हमने कपड़ा वगैरह ख़रीदा था, उसका भी सारा वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे इसी चैनल पे। तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त पूरा का पूरा बार्गेनिंग करने की कोशिश हमने की है। बहुत ही फास्ट फॉरवर्ड में हम जा रहे हैं, चाहे निकाब वगैरह हो या जो भी हो, आपको सारा कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। बैग पर्स हो गया या फिर दूसरी एक्सेसरीज, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और बैग का ऐसे छोटे से प्राइस बता दूँ तो ये डेढ़ सौ रुपये का है। तो इस तरह का कुछ है। नकाब वगैरह भी आपको मिल जाएगी, वहाँ पर भी कोई टेंशन नहीं है। लेकिन यहाँ पर बात करते हैं अगर ज्वेलरीज वगैरह है, शूट वगैरह लेना चाह रहे हैं या फिर किसी भी तरह का कोई भी आइटम लेना चाह रहे हैं तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अभी mumbai airport के अंदर हम जा चुके हैं। mumbai airport भी देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है, इसका भी वीडियो हमारे चैनल पर जा चुका है, तो इसको भी आप देख सकते हैं। हम सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और आपको सारा लिंक वगैरह जो है एक मतलब इससे पहले जितने भी वीडियो है सब मुंबई का है, तो आप देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने बता रहा था कि मुंबई कैसे आना है, किस तरह का आना है, एयरपोर्ट में क्या है नहीं है, खाने पीने का सामान, टॉयलेट वगैरह कहाँ पर है, किस तरह से कैब वगैरह बुक करेंगे, पूरा का पूरा वीडियो मिलेगा। और ये हमारा taj hotel.
तो चलिए अब आपको बताते हैं कि रूम वगैरह कहाँ ज़बरदस्त आपको मिलने वाला है। तो हम रुके थे Mohammad ali road में। ये जो है तौफीक भाई का रेस्टोरेंट है, यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त और लजीज खाना मिलता है और वाकई में प्राइस जो है बहुत ही कम है यहाँ पर। तो यहाँ पर आ सकते हैं तौफीक भाई के रेस्टोरेंट में। तो देखिए अभी हम जा रहे हैं तौफीक भाई के रेस्टोरेंट से, बस समझ लीजिए कि 20-25 कदम दूर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको होटल मोइन मिलेगा। होटल मोइन में हमने स्टे किया था, तो आपको रूम वगैरह दिखाते हैं, सब कुछ दिखाते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए तौफीक भाई के होटल से ही हम यहाँ पर लेके जा रहे हैं खाने पीने का सामान, कीमा रोटी और सब्जी एक तरह की थी, कोल्ड ड्रिंक वगैरह था और कुछ नान रोटी वगैरह ले चुके थे जो बहुत ही ज़बरदस्त है। हाँ, खाना वगैरह चावल वगैरह भी लिए थे, वो भी आपको दिखा तो नहीं सकते क्योंकि समझ लीजिए मुंह में पानी आ जाएगा, लेकिन हमारे बोलते बोलते पानी आ रही है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा स्लो मोशन में जा रहे हैं ताकि आप एरिया को पहचान लें। तो ये जो है Mohammad ali road वाला जो है नाखोदा मोहल्ला जो है, या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं कि मीनारा मस्जिद जो है उसी के बगल वाला ये रोड है, जहाँ पर आप होटल मोइन अगर खोजेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो वो ये रहा होटल मोइन। तो यहाँ पर हम स्टे किए हैं और यहाँ पर भाड़ा वगैरह जो है बहुत ही रीज़नेबल रेट है। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर सर्विस बहुत ही अच्छा है। उसके सामने भी होटल वगैरह है, लेकिन यहाँ पर आपको देखने में ये महंगा होटल लगेगा, लेकिन होटल उतना ज़्यादा महंगा नहीं है, लेकिन फैसिलिटी वगैरह बहुत ही ज़बरदस्त है। तो ये रहा होटल मोइन, आप देख सकते हैं, इसको बुक भी कर सकते हैं, फ़ोन करके भी बुक कर सकते हैं। इसका नंबर वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन होटल वालों ने ऐसा नहीं बोला था कि आप हमारा वीडियो बनाइए, लेकिन हम जहाँ भी जाते हैं तो छाप छोड़ देते हैं, तो इसीलिए हमने इसका वीडियो बनाया है और आपको दिखाएंगे अभी अंदर जाकर कि भैया कैसा है रूम और किस तरह का है। बस स्लो मोशन में इसलिए जा रहे हैं कि आपको सारा का सारा पता चल जाए कि किस तरह से आप होटल मोइन जा सकते हैं। तो सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि जितने भी आप होटल अगर आप लेंगे तो सब आपको सीढ़ी चढ़कर एक मंजिला ऊपर जाना होगा, लेकिन यहाँ पर जो है सब कुछ नीचे है, सीसीटीवी वगैरह लगा हुआ है और थोड़ा सा आपको महंगा होटल लगेगा, लेकिन ये महंगा होटल नहीं है, बहुत ही रीज़नेबल रेट पे मिलेगा। तो हमने नीचे पे दो रूम लिया था क्योंकि मेरी अम्मी को थोड़ा चढ़ने वगैरह में ऊपर दिक्कत होती है, तो हमने नीचे रूम लिया था। और रूम का आपको टूर दिखाते हैं। वैसे हमारा एक रूम ये सामने वाला है, एक अंदर वाला है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम सामने वाला रूम का आपको टूर दिखाते हैं। तो यहाँ पर रूम के अंदर चलते हैं और देखिए भाई जो है पूरा खाने का सामान ले चुके हैं हाथ में। तो यहाँ पर हम चलते हैं रूम के अंदर और आपको दिखाते हैं पूरा का पूरा। तो यहाँ पर जो है कार्ड सिस्टम वाला हिसाब है। तो देखिए ये रहा रूम, और ये रूम जो है दो लोगों के लिए है। वैसे हम लोग तीन लोग रह रहे थे, एक एक्सटर्नल गद्दा हमने लिया था जो नीचे बिछा कर था। तो देख सकते हैं रूम काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर लग रहा है। यहाँ पर कंबल वगैरह आपको मिल जाएगी, एसी भी आपको मिल जाएगा, फ़ोन भी करने के लिए आपको मिल जाएगा, वाईफाई भी मिल जाएगा, वो भी ले सकते हैं आप। मतलब जो वाईफाई वगैरह का चार्जेस वगैरह नहीं है, वो फ्री है, उसका लेके दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर देखिए टॉयलेट बाथरूम है, टॉयलेट भी बहुत ही ज़बरदस्त है, एकदम मतलब साफ़ सुथरा आपको देखने को मिलेगा, देख सकते हैं। यहाँ पर टॉयलेट बाथरूम भी ज़बरदस्त है, यहाँ पर नहा सक धो सकते हैं अपना।
और ब्रश वगैरह करने का भी है, गीज़र वगैरह भी अपना लगा हुआ है, गीज़र वगैरह चालू करके नहा सकते हैं, लेकिन गर्मी इतनी थी तो ज़रूरत नहीं है। और देख सकते हैं वॉश बेसिन वगैरह भी काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर बनाया गया है। और यहाँ पर मेरे पीछे जस्ट मिरर वगैरह है तो वो भी दिखा सकते हैं। एसी रूम है तो इसमें दिक्कत परेशानी नहीं हो सकती है। और यहाँ पर से आप नहा धो सकते हैं आराम से, कुल्ली वगैरह भी कर सकते हैं और जो चाहे वो कर सकते हैं, बस वो मत करिए जो इनलीगल है, ठीक है। तो सिगरेट वगैरह नहीं पीजिए वरना रूम में धुआं फैल सकता है, ये सब मत करिए। बाकी आप आराम से यहाँ सब कर सकते हैं। वैसे आपका रूम में जो करना करिए। टीवी वगैरह यहाँ पर लगा हुआ है, सामने मिरर है और टीवी चलता है, डिश वगैरह आता है, ऐसा नहीं है। और यहाँ पर छोटी सी जगह जो है, यहाँ पर अपना बैग वगैरह आप रख सकते हैं। यहाँ मिरर हो गया, यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टीवी वगैरह है, चार्जर वगैरह है, सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। आराम से आप टीवी वगैरह लगाइए या जो फिर लगाना है लगाइए, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त माहौल है। और आपको इधर से साइड करके दिखा सकते हैं, यहाँ पर से एक दराज वगैरह है, वहाँ पर रखिए कुछ भी सामान है आपको यहाँ पर पोर्ट वगैरह मिल जाएगी। एक उधर पोर्ट मिलेगा आपको, प्लग वगैरह मिलेगा फ़ोन को चार्ज वार्ज करने के लिए, बेड के साइड में ही मिल जाएगा। यहाँ पर भी चार्जर का दिया हुआ है कॉट वगैरह, तो देख सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रूम लगा। और ये जो रूम है इसका रेंट मैं आपको बता देता हूँ, हज़ार रुपये इसका रूम का रेंट है एक दिन का। तो एक दिन का हज़ार रुपया लगेगा आपको यहाँ पर, आराम से आप रह सकते हैं। वैसे अगर आप चार बेड वाला लेंगे तो उसमें अट्ठारह सौ, सोलह सौ, पंद्रह सौ, और अगर आप रूम में विदाउट एसी लेंगे तो नौ सौ रुपया पड़ेगा। वैसे आपके ऊपर आप बार्गेनिंग जितना करा सकते हैं, लेकिन कम से कम हज़ार रुपया पड़ता है। तो इस तरह का कुछ है और रूम काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर लगा। तो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। डिस्क्रिप्शन में सब कुछ दे रहे हैं, आप देख लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। और पूरा का पूरा मुंबई टूर का पूरा वीडियो हमारे चैनल पे है, अलग अलग जगह का, एक ही वीडियो पे नहीं, अलग अलग है, देख सकते हैं। एक छोटी सी वाइब्स दे रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।